हेलो, मैं रुपेश कुमार, आप सभी स्टूडेंट्स का PR BIO CLASSES पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि स्टूडेंट्स आप सबको पता है कि मैं एनसीईआरटी बायोलॉजी का फ्री ट्यूटोरियल आप लोगों को यूट्यूब पर प्रोवाइड करता हूं। तो हमने पिछला चैप्टर में आप लोगों को बताया हुआ था कि हम लोग ये एनसीईआरटी बायोलॉजी का हम लोग पढ़ रहे हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे बायोलॉजी क्लास ट्वेल्थ का हम लोग पढ़ रहे हैं। ये थोड़ा सा फट गया है, एनसीईआरटी का बुक है यह। तो इसमें हम लोग यूनिट सिक्स का पढ़ लिए थे रिप्रोडक्शन का। चैप्टर वन में हम लोग जैसे कि रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म है चैप्टर वन, उसको हम लोगों ने फिनिश कर दिया था। और उससे रिलेटेड इस चैप्टर चैप्टर वन से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे, चैप्टर वन से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे, तो उसको हम जैसे एक्सरसाइज है इसका, तो इस एक्सरसाइज का हम लोगों ने जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो हमने जो इसका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि board exam में पूछा जा सकता है 2021 की board exam में, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने कुछ क्वेश्चंस को एकत्रित किया और उसका आंसर दिया है और उसको हमने पीडीएफ बना के यूट्यूब चैनल पे आप अपलोड कर दिया हूँ। जो आप जो हमारा जो ये सेकंड चैप्टर है sexual reproduction in flowering plant, जिसका कि हमने ओवरव्यू दिया था, तो उस पर यह पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है। आप जैसे ही यूट्यूब पे जाइएगा तो वो पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप 2021 की board exam के लिए आपको काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने पिछला वीडियो में ओवरव्यू दिया था कि हम लोग अब chapter two sexual reproduction in flowering plants को स्टार्ट करेंगे। इस flowering plants का जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं कि टॉपिक 2.1 में flower a fascinating organ of angiosperm, फिर 2.2 में pre fertilization structure and events, 2.3 में डबल फर्टिलाइजेशन, 2.4 में post fertilization structure and events and 2.5 में एपोमिक्सिस एंड पॉलीएम्ब्रायनी है। स्टूडेंट्स, आप सबको पता है PR BIO CLASSES पर 100% एनसीईआरटी बेस्ड ट्यूटोरियल मिलता है, जो लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी से ही रहता है। तो इसमें ये जो चैप्टर है हमारा, ये चैप्टर में जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ are we not lucky that plants reproduce sexually, तो ये जो इंट्रोडक्शन दिया हुआ है ये हम लोगों को ऐसे इस चीज़ के बारे में हम लोग जानते हैं कि sexual reproduction in flowering plants में मीन्स की क्या हुआ कि फ्लावर भी हमारे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, फ्लावर में भी जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने वाले ऑर्गन्स उपलब्ध हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये एक इंट्रोडक्टरी कुछ सेगमेंट जोड़ा है एनसीईआरटी ने। लेकिन जो इसमें जो मुख्य बातें स्टार्ट हो रही है वो यहाँ से 2.1 ए से फिगर से यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि a diagrammatic representation of L S of a flower, longitudinal section किया गया है फ्लावर का, ये इम्पोर्टेंट है not only for board examination but also for NEET के दृष्टिकोण से भी ये इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बच्चे का कंसेप्ट जब तक पार्ट्स ऑफ फ्लावर के बारे में नहीं रहेगा तो फिर वो फ्लावर को रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पाएगा और फ्लावर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन को वो सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स, हम लोग एनसीईआरटी के इस 2.1 के फिगर को देखते हैं और उससे समझने की कोशिश करते हैं। फिर नेक्स्ट वीडियो जो हम ब्लैक बोर्ड पे आप लोगों को बताएंगे वहाँ से फिर ये टॉपिक रहेगा यहाँ पे 2.2 से pre fertilization structure and events से हम लोग ऑन the board systematic रूप से पढ़ेंगे जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं। तो आइए हम लोग फिगर को एक बार समझ लेते हैं। स्टूडेंट्स, ऐसा है, ध्यान में आप इस चीज़ को रखिए कि फ्लावर में कुल चार, कोई भी प्लांट्स में दो प्रकार के पार्ट्स होते हैं। मैं थोड़ा सा बेसिकली बता रहा हूँ इस चीज़ को कि प्लांट्स में दो प्रकार के पार्ट्स होते हैं, एक वेजिटेटिव पार्ट्स और एक होता है रिप्रोडक्टिव पार्ट। तो जो वेजिटेटिव पार्ट है, तो वेजिटेटिव पार्ट में आएगा हमारा क्या आएगा, लीफ आएगा, रूट आएगा और स्टेम आएगा, ठीक। और रिप्रोडक्टिव पार्ट में हमारा फ्लावर आएगा। तो फ्लावर जो है नो डाउट वो रिप्रोडक्शन, उसमें जो फ्लावर में जो सेक्स ऑर्गन्स हैं एंडोसियम गाइनोसियम, वो रिप्रोडक्शन में भाग लेते हैं। तो ये बात रही कि ये तो हमारा बेसिक कंसेप्ट रहा। अब फिगर क्या कहता है वो हम लोग देख लेते हैं। प्लांट्स में, ये फ्लावर में जो हमारा चार ऑर्गन होते हैं, पहला का नाम कैलिक्स है, पहला का नाम कैलिक्स है। आप ध्यान रखिए, इस चीज़ को आप राइट डाउन कर सकते हैं। पहला का नाम कैलिक्स है। मैं इसको बोर्ड पर एक बार जो कल जब मैं ब्लैक बोर्ड पर रहूँगा तो फिर वहाँ पे भी इस चीज़ को हम लोग क्लियर कर लेंगे। पहला पार्ट का नाम है कैलिक्स, जिसका कि यूनिट होता है सेपल। यहाँ पे आप देख रहे हैं सेपल है, तो ये सेपल जो पहला हॉर्ल होता है और यह ग्रीन होता है। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि पहला जो पार्ट है वो कैलिक्स है और बहु वो कैलिक्स का जो यूनिट होता है वो सेपल होता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि group of sepal is called calyx. तो कैलिक्स का यूनिट क्या कहलाएगा, सेपल। फिर नेक्स्ट जो हम लोग आते हैं, जो हमारा कलर्ड पार्ट रहता है, कोई भी फ्लावर का जो कलर्ड पार्ट है वो हमारा पीटल रहता है और ग्रुप ऑफ पीटल्स जो है वो कोरोला कहलाता है, कोरोला। तो ये कोरोला जो है उसका यूनिट हमारा क्या कहलाएगा, पीटल, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक। ये दो पार्ट जो है सेक्स, ये जो एंड्रोसियम गाइनोसियम है उसको कवर रहता है, किए हुए रहता है, और ये चार पार्ट्स इस फ्लावर में कुल मिला के रहते हैं। तो इसमें ये आप देख रहे हैं यहाँ पे कि एंड्रोसियम और गाइनोसियम, ये दो मुख्य सेक्सुअल ऑर्गन है हमारे फ्लावर के, जिसमें कि ये एंथर जो है वो एंड्रोसियम होता है। एंड्रोसियम का यूनिट होता है स्टामेन, जो यहाँ पे दिया हुआ है एनसीईआरटी में, आप देख रहे हैं स्टामेन। ये एनसीईआरटी को हमने पढ़ा था, हम अपने जब हम पढ़ाई कर रहे थे उस वक्त, तो उसको हम अपनी पढ़ाई करने के दरमियान इस पर हमने कुछ लिखा है, तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे इस चीज़ को। तो यहाँ पे जो ये एंथर है ये स्टामेन का सबसे ऊपरी भाग है, इसको भी हम लोग पढ़ेंगे। तो कुल मिला के जो स्टामेन है जो कि यूनिट कहलाता है एंड्रोसियम का, तो उसका जो सबसे बाहरी पार्ट है वो हमारा एंथर होता है, ठीक है। इस एंथर का जो निचला हिस्सा है वो हमारा फिलामेंट कहलाता है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यानी कि ये एंथर जो बाइलोब्ड रहता है, ये इस चीज़ के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, और इसका जो निचला हिस्सा है वो हमारा फिलामेंट कहलाता है। और यहाँ पे देखिए ये गाइनोसियम है, ये पूरा जो ये यहाँ से ओवरी जहाँ पे चित्र किया गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये रिसेप्टेकल से जुड़ा रहता है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा गाइनोसियम है। इस गाइनोसियम का जो यूनिट होता है वो हमारा पिस्टिल होता है, पिस्टिलेट फ्लावर, जिसमें कि पिस्ट जिसमें ये गाइनोसियम रहेगा उसको पिस्टिलेट फ्लावर बोलेंगे, जिसमें सिर्फ स्टामेन रहेगा उसको स्टामिनेट फ्लावर बोलेंगे, और जिसमें दोनों रहे एक फ्लावर में उसको हम लोग बाइसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं, उसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। और ये पीडीएफ में भी हमने बाइसेक्सुअल फ्लावर्स का कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ हूँ, तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं। तो ये जो ओवरी है इसका जो सबसे यानी गाइनोसियम है, सबसे ऊपर वाला लेयर स्टिकी होता है, कुछ चिपचिपा पदार्थ रहता है। ये एंथर से जो बाद में बनता है पोलन ग्रेन्स, इसको ये अट्रैक्ट करता है और इस पर चिपकने का मौका देता है। फिर यहाँ से पोलन ट्यूब बनता है और ओवरी तक आता है, इसके यहाँ फिर ओव्यूल रहता है। तो फिर ये स्टिग्मा सबसे ऊपर मोस्ट लेवल जो है वो स्टिग्मा कहलाता है। ये स्टिग्मा से नीचे जो ये है स्टाइल कहलाता है, और फिर ये ओवरी कहलाता है। यानी कुल मिला के देखा जाए तो गाइनोसियम के यानी पिस्टिल के तीन भाग, सबसे आउटर मोस्ट क्या, सबसे अपर क्या कहलाएगा स्टिग्मा, उससे नीचे वाला भाग स्टाइल, और सबसे नीचे ओवरी। ओवरी में ही ओव्यूल रहता है, तो ये मैच्योर ओव्यूल जो है सीड बनाता है और मैच्योर ओवरी ही हमारा फ्रूट बनाता है। इसके बारे में ये दिया हुआ है एनसीईआरटी। फिगर को जानना बेहद ज़रूरी है। हम जब ब्लैक बोर्ड पे आएंगे तो कोशिश करेंगे कि इस चित्र को और भी बेहतर तरीके से हम लोग इस चीज़ को जानेंगे और ये आपके लिए बेहतर है। और फिर ये हम लोग यहाँ से pre fertilization and structure events के बारे में पढ़ेंगे। फिर यहाँ से हम लोग लाइन बाय लाइन ही जाएंगे और फिर हम लोग यहाँ पे stamen, microsporangium and pollen grains, इसके बारे में बहुत काफ़ी डिटेल है। और नीट के पर्पज़ से तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट्स के ज़रिए भेजिए, और फिर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट्स कीजिए, मैं उसका हर संभव कोशिश करूँगा कि आपको जवाब दें।